नमस्कार, punjab kesari देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ गीतांजलि। Uttarakhand के Uttarkashi जिले की Silkyara में धसी निर्माणाधीन सुरंग में फंसे 41 मजदूरों को निकालने के अभियान का आज 15वां दिन हो गया है। इन्हें निकालने के लिए पहुँचे जाने वाली 80 सेंटीमीटर व्यास की आखिरी 10 मीटर की पाइपलाइन का काम पिछले 3 दिनों से नहीं हो पाया, क्योंकि ड्रिल करने वाली auger machine में बार-बार समस्या आ रही है। इस बीच भारतीय मौसम विभाग आईएमडी ने Uttarakhand के Yellow Alert जारी कर दिया है। विभाग ने सोमवार को भारी बारिश के साथ बर्फबारी की चेतावनी दी, जिसकी वजह से बचाव अभियान में और मुश्किलें आ सकती हैं। चलिए हम आपको 10 पॉइंट्स में बता देते हैं कि बचाव अभियान में अब तक क्या हुआ है और कौन-कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक auger machine के ब्लेड मलबे में फंसने से काम बाधित होने के बाद दूसरे विकल्पों पर विचार किए जा रहे हैं। इस बीच शनिवार को अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञों ने उम्मीद जताई कि श्रमिक अगले महीने क्रिसमस तक बाहर आएँगे। शुक्रवार को लगभग पूरे दिन ड्रिलिंग का काम बाधित रहा। हालाँकि समस्या की गंभीरता का पता शनिवार को चला, जब सुरंग मामलों के अंतर्राज्यीय विशेषज्ञ अर्नोल्ड डिक्स ने ये बताया कि auger machine खराब हो गई है। मौसम विभाग ने बर्फबारी को लेकर Yellow Alert जारी कर दिया है। मौसम विभाग ने Uttarkashi, रुद्रप्रयाग, चमोली, पिथौरागढ़ और अल्मोड़ा के ऊपरी इलाकों में भारी बारिश के साथ बर्फबारी की चेतावनी दे दी है। Silkyara, बड़कोट, Uttarkashi के वो इलाके हैं जहाँ भारी बर्फबारी होती है। पहाड़ी मिट्टी होने की वजह से बारिश के बाद हल्की होकर और धंसने लगती है। असल में सुरंग के अंदर डाली गई पाइप जिस सहारे पर टिकी है, यहाँ रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटे लोगों की सुरक्षा के लिए वो बड़ी चुनौती है। अगर मौसम विभाग की चेतावनी के हिसाब से यहाँ बर्फबारी हुई तो निश्चित तौर पर रेस्क्यू ऑपरेशन प्रभावित होगा। बर्फबारी के बाद बिजली की दिक्कत पैदा हो सकती है। साथ ही ठंड बढ़ने के कारण सुरंग में मजदूरों को भी दिक्कत होगी। बचाव अभियान के 14वें दिन शनिवार से ही अधिकारियों ने दो विकल्प पर ध्यान केंद्रित किया। मलबे के शेष 10 या 12 मीटर हिस्से में हाथ से ड्रिलिंग या ऊपर की ओर से 86 मीटर नीचे ड्रिलिंग। वहीं राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन के सदस्य लेफ्टिनेंट जनरल सैयद अता हसनैन ने Delhi में यह कहा कि अभियान में लंबा समय लग सकता है। Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के अनुसार जिस पाइप के अंदर घुसकर मैनुअल ड्रिलिंग की जानी है, उसमें से उपकरण डाला गया है जिसे निकाला जा रहा है। उसके बाहर आते ही हाथ से ड्रिलिंग होगी, जो काफी मेहनत भरी और टाइम टेकिंग प्रक्रिया भी हो सकती है। वहीं हसनैन ने कहा कि अब तक मलबे में 40.9 मीटर की ड्रिलिंग हो सकी है। सुरंग के ढहे हिस्से की लंबाई करीब 60 मीटर है। धामी ने शनिवार को संवाददाताओं को बताया कि ब्लेड लगभग 20 हिस्से तक काट दिया गया है और शेष काम जल्द पूरा करने की उम्मीद है। वहीं पीएम मोदी निर्माणाधीन सुरंग के अंदर फंसे 41 श्रमिकों को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए राज्य में शुरू किए गए बचाव अभियान के बारे में रोज फोन कर जानकारी भी ले रहे हैं। वहीं श्रमिकों को 6 इंच चौड़े पाइप के जरिए खाना, दवाई और अन्य जरूरी चीजें भेजी जा रही हैं, जिससे कि उन्हें परेशानियाँ ना हो। इस पाइप के माध्यम से एक एंडोस्कोपिक कैमरा भी सुरंग में डाला गया, जिससे बचाव कर्मियों की अंदर की स्थिति भी देखी जा सके।
तो वहीं चारधाम यात्रा मार्ग पर बन रही सुरंग का एक हिस्सा 12 नवंबर दिवाली के दिन ये ढहा था, जिसमें इकतालीस श्रमिक फंसे और उन्हें अब तक निकालने की प्रक्रिया जारी है। अंदर फंसे मजदूरों की मानसिक चिकित्सा को ध्यान में रखते हुए स्ट्रेस कम करने के लिए बचाव एजेंसियों ने अंदर लूडो और प्लेइंग कार्ड्स भेजे हैं, जिससे कि मजदूरों का मन भटके और वो डिप्रेशन में न आए।